तो हमने लिए हैं फ्रेंड्स आलू, चार आलू लिए हैं हमने, उनको धोकर साफ़ कर लिया है। तो अब इनसे बनाएँगे हम आज बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जो कि सिर्फ़ थोड़ा समय लगता है लेकिन बहुत अच्छा नाश्ता बन के तैयार होता है। तो इसको हम इस तरीके से छील कर साफ़ कर लेते हैं। जो ऊपर का छिक्कल होता है ना, उसको हटा देते हैं और इसी तरीके से सारे आलू को हम छील कर तैयार करेंगे। और मैंने आलू छील कर बिल्कुल तैयार कर लिए इनको इस तरीके से हम कट कर लेंगे, जैसे कि बिल्कुल हम चिप्स बनाते हैं ना, बिल्कुल ऐसा हमें थोड़ा सा मोटा रखना है आलू को। आलू मैंने इस तरीके से ना ही मोटे ना पतले, इस तरीके सारे या मैंने आलू के पीस चिप्स जैसे काट लिए हैं और हम इनको धोकर साफ़ करेंगे। जो इनका थोड़ा सा गंदगी है वो भी निकल जाए और आलू हमारे अच्छे से साफ़ हो जाएँ धुलकर। तो हम इनसे एक नया नाश्ता बनाएँगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको समझ में आएगा कि हम क्या बना रहे हैं। तो इसको हम इस तरीके से साफ़ करके धो लेंगे और इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं अपने चिप्स वाले आलू को। बहुत टेस्टी नाश्ता बनता है, जो कि आपने कभी शायद पहले नहीं बनाया हो, नहीं खाया हो तो आप इस वीडियो को देखकर ज़रूर बनाइएगा। तो मैंने आलू सारे निकाल लिए और इसमें हम डाल रहे हैं मैदा। आपके अगर पास मैदा नहीं हो तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। हमने दो चम्मच अभी इसमें मैदा डाली है, ज़रूरत पड़ेगी तो और भी डालेंगे। और हरा धनिया और हरी मिर्च इसमें डाली है हमने। और इसमें डालें चिली फ्लेक्स, जो पिज़्ज़ा में डालते हैं और आप जो भी नाश्ता बनाए उसमें भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल दी है। अब इसमें ओरिगेनो भी डालेंगे, तो इसमें डाल देते हैं और इसमें डालेंगे हम, इसमें बाद में और भी मसाले हैं इसमें डालने के लिए, वो भी हम डालते हैं इसमें। तो फ्रेंड्स अब इसमें डालेंगे हम पीरी पीरी मसाला, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जो हम ओरिगेनो डालेंगे इसमें, पीरी पीरी मसाला डालेंगे फ्रेंड्स, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए हम इसे डाल रहे हैं इसमें। और इसमें डालेंगे नमक आधा चम्मच लगभग स्वाद के अनुसार। इसको अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। अगर मैदा कम लग रही है इसमें तो और भी हम डाल लेंगे बाद में। और इसमें आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत क्रिस्पी बनता है नाश्ता। तो मैदा हमें थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने इस एक चम्मच इसमें और मिक्स किया है। और थोड़ा सा पानी लेकर इसमें हमने हल्का सा पानी लेकर इसको मैंने मिक्स किया है। सिर्फ हमें इस पर थोड़ा सा लेयर ही लगानी हल्की सी। तो बस हमने इस तरह से इसे हाथों से मिक्स कर लिया है।
तो मेरा जो आलू में लग गया बहुत अच्छे से, बस इसी तरीके से इसको साइड से रख देते हैं। तब तक हम लेते हैं चीज़। तो चीज़ को मैंने चीज़ वाली जो ली है, मैं इसको भी कट कर लेते हैं। इस तरीके से हम कट लगाकर इसके बड़े बड़े से पीस कर लेंगे। और हम चीज़ से नाश्ता बनाएँगे। तो इस नाश्ते को हम नाम भी आपको बता देते हैं। इस नाश्ते का नाम है आलू पिज्जा। तो आलू पिज्जा हम बनाएँगे आज तवे पर। तो हम तवा मैंने रख लिया इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और इस पर अपने आलू जो काटे थे उसको सेट करते हैं हम अच्छे से। और एक एक इसमें आलू लगाते जाएँगे बराबर। तो आप बड़ा सेप या छोटा जब जैसा ही बना चाहते हो उस हिसाब से आप आलू को लगा लीजिएगा। तो हम बिल्कुल मीडियम साइज़ में पिज्जा बना रहे हैं, आलू वाला पिज्जा। आपने पिज्जा तो बहुत ही खाए होंगे, शायद आलू वाला पिज्जा अभी तक नहीं खाया हो, नहीं बनाया हो आपने अपने घर पर तो आप इस पिज्जे को ज़रूर बनाइए। तो अब इस पर हम रखेंगे चीज़। और मैंने गैस को बिल्कुल ही अभी स्लो रखा है और हम इस पर लगाते जाएँगे चीज़ को। इस तरीके से सारी स्लाइस हम इस पर लगाएँगे चीज़ की। और इसके ऊपर फिर आलू की एक फिर लेयर लगाएँगे इसके ऊपर से, जिससे कि हमारी चीज़ अच्छे से ढक जाए। बहुत अच्छे से मैं ऐसे चीज़ को कवर करना है। तो आलू हम बराबर इसी तरीके से लगाएँगे, जैसे कि साइड, नीचे की साइड में लगाया था ना, वैसे ही हम बिल्कुल ऊपर की साइड में भी आलू से इसको बिल्कुल दबा देते हैं। ऊपर से हरा धनिया, थोड़ा सा हरी मिर्च वगैरह जो मसाले डालें आप तो उसमें डाल देते हैं। तो इसमें फिर वही मसाले हम डालेंगे वापस, जो कि मैंने इसमें अंदर डाले थे। तो ओरिगेनो डालेंगे इसमें मसाला, इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और देखने में बहुत अच्छा भी लगता है नाश्ता। तो इसे ढककर लगभग हम आठ से दस मिनट के लिए पकने देंगे। और इसमें ऑयल भी मैंने दो चम्मच में डाल दिया था। तो अभी थोड़ा सा मेरा कच्चा लग रहा है पिज्जा, आप देख सकते हैं। तो अभी ढककर इसे और पकाएँगे। तो इसको हम पलट लेते हैं और देखते हैं तो हमारा पिज्जा एक साइड में बहुत अच्छा सिक गया था। तो मैंने इसको निकाल लिया है और पलट कर इसी तवे पर फिर हम दूसरी साइड में भी इसको सेक लेते हैं। तो देखा ना बहुत क्रिस्पी है, थोड़ा सा साइड से करके इसको और सेकेंगे हम। तो इसमें थोड़ा सा ऑयल और लगा देते हैं हम। इसको मैंने अभी देसी घी से बनाया है। फ्रेंड्स, बहुत अच्छा स्वाद आता है, हम अगर देसी घी से इसे बनाएँगे तो।
तो इसे भी हमने लगभग आठ से दस मिनट इसको सेक लिया है। तो दोनों तरफ़ हमारा पिज्जा बहुत अच्छे से सेक गया है तो इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैंने पिज्जा प्लेट में निकाल कर आपके लिए रख लिया है तो इसको चेक करके भी दिखा देते हैं एक बार। आप चक्कू या फॉक से इसे चेक कर सकते हैं तो मेरे पास चक्कू है, उसी से चेक कर लेते हैं। बहुत अच्छे से हमारा पिज्जा पककर तैयार हो गया है तो इसको हम कट कर लेते हैं इसी तरीके से। तो देखा ना आपने कितना अच्छा सॉफ्ट पिज्जा बना है, ऊपर उसकी लेयर बहुत ही क्रिस्पी है। तो इसको मैंने चार पीस में कट कर लिया है। और आलू का पिज्जा बहुत ही फटाफट बन जाता है तो कितना अच्छा लग रहा है। आलू वाला पिज्जा पहली बार बनाया है हमने, बहुत टेस्टी बना है फ्रेंड्स। और बच्चों को बेहद पसंद आता है, बच्चे बड़े जो कोई भी इसको खाएगा बहुत ही पसंद करेगा। तो आप भी आलू वाला पिज्जा फटाफट बनाइएगा और खाइए।